आज वर्नन करते हैं प्रकरती का वात पित कफ प्रकरती और वात पित प्रकरती और पित कफ प्रकरती इस दंग से दो दो मिल करके ये छे प्रकरती हो जाती है साथ भी है तीनों को मिला करके आज हम वर्णन करते हैं वात परकर्ती का कि ये कैसे होते हैं लोग इनके शरीर कैसे होते हैं और इनको क्या पसंद होता है और क्या इनके रोग हो सकते हैं वात परकर्ती के बारे में बताने से पहले आप से गुजारिस करूँगा कि आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें वाद परकर्टि वाले लोग, इनके बाल रूखे और केड़े होते हैं, इनकी आवाज करकस होती है और भारी आवाज होती है, और ये बोलने में बहुत ज़्यादा बोलते हैं, इनकी पसंद जो है, थंडी पसंद नहीं है इनको, ये गरम खाते हैं, गरम अस्थान में ही रहना अच्छा लगता है, खटा और मीठा खाना इनको पसंद होता है, और इनका स्वैबाव रुक्ष, कडवा और चंचल होते हैं, ये कडवा बोल देते हैं, इनकी बुद्धी इस्थिर नहीं रहती, कभी किसी तरीके सब बात करते ह हैं, कभी क Democrat, अपने प्रोग्राम बनाने में इनको कुछ डाइम लगता है, क्योंकि इस्थिल वो दिन ही होती, नारी, तेखने में नारी, इनकी एनियमित होती है, कभी तेज और कभी गरम होती है, स्वाध इनका फिका होता है, मुँ में फिका-फिका स्वाध रहता है, जी युरिन इनको कम बनता है और आखें इनकी चोटी और धसी सी होती है और कुछ लोगों को आखें गंधी भी रहती है पसिना इनका कम आता है इनकी तवेचा रूखी खुर्दुरी और फड़ी सी होती है और इनका सुखा और भूख इनको कभी ज़्यादा और कभी कम लगती है नाखून देखने से इनके खुरदूरे नाखून होते हैं और कबज रहती है या इनको मल कम ही आता है मुत्र इनका पेलापन पर रहता है इनकी चाल थेज और चंचल होते हैं और इनको नेद भी कम आती है स्वःपल में इनको आकाँच दिखाई देता है आकास में उरते वे दिखाई देते हैं और ये बार-बार मल त्यार करने की इश्चा बनती है वात परकर्टी के कारण ही अधिकतर लोग होते हैं क्योंकि पित और कप इस्ति रहते हैं वात के साथ ही उनसे कंट्रोल होता है अगर आपको सभी रोगों को कंट्रोल करना है तो सबसे पहले वात और वात के साथ में पित कप आदी सभी को कंट्रोल किया जाता है अगर इनको वात बढ़ जाती है वात परकर्टी वालों को वात बढ़ने से इनकी बोड़ी बहुत ड्राई हो जाती है उनके स्रीर में दर्द नानसू हो जाता है ये भूलना शुरू कर देते हैं इनको बात याथ नहीं रेती और इस ट्रेस बहुत ही जल्दी और बहुत ज़ादा होता है इनके जोडों में दर्द मन जाता है और जोडों के दर्द पेरलाइसिश टैप के ये ऐसे रोग इनको होते हैं इन से बचने के लिए आप सवरे पाली पीएं और कुले में कभी-कभी नारियल का तेल मुँ में ले करके दस मिनट रोकें और मुँ की में घुमाई हैं यानि कि इसको मसाज करें तेल को अंदर से मुँ में घुमाई और फिर कुछ देर के बाद उसको थूख दें शरीर को जुरूर रगने अगर आप तेल मालिस कर सकते हैं तो बहुत अच्छा ने तो रूखी-सुखी-मालिस भी इनको लाबदायक होती है नाख में तरावट वाली चीज डाले यानि कि नाख में तेल डाले, नशे करे जैसे गाएं का घी डालना और इन कानों में भी इने तेल डालना चाहिए नाख में सरसों का तेल लगाए नाभी में भी तेल लगाए और गुदा पर भी तेल लगाए रात को सोने से पहले इन्हें दूद पिना चाहिए और गाएं कागी डाल करके दूद पिये तो बहुत अच्छा रहता है इन्हें वातपरकरती वाले व्यक्तियों को वात रोग होते हैं वात रोग में आपको गठिया बाय आपका जोर्ट स्वेंट दर्द रेना स्वांस जोग होना और असी परकारते लोग होते हैं तो इन से बचने के लिए इनको फल की सी गरमाट में रहना चाहिए और ठंड से बचना चाहिए ठंडी शीज़ों से बचना चाहिए कोल्ड रिंग को अगर ना लें बासी भोजन ना करें अगर बासी भोजन लेते हैं तो ये वात परकरती वालों की वात जो आना बहुत विख्रित रूप से हो जाती है इन्हें ड्राइफ फूर्ट खाना चाहिए और पत्यदार सब्जी अगर ये लेते हैं तो इनके शरीर में वायू और बढ़ सकती है क्योंकि पत्यदार सब्जी वायू बर्दक होती है ठंडे चावल ना खाए आलू कड़ी जो वायू बर्दक चीज़ें उन्हें ना करें आज इतना ही फिर मिलते हैं वित्र कफ प्रकरतिवालों के बारे में बताएं आज धन्यवाद नमस्कार जै करें आज अर genome channel bell करें वायू झालू गली हर रिमा करें लुझा एस नमस्कार चावल नहीं सकती है छू सरिवालों के लुझांस में आज़ होती है को लिए भ्यान खावल पनस्मा करें सावले.